व्यक्ति आज विवाह बंधन में बंधना नहीं चाह रहा है और जो व्यक्ति विवाह बंधन में बंध भी रहा है तो उसका विवाह टूट जाता है। डिवोर्स केसेस भारत में बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं।
सही पति पत्नी का यदि मिलन हो गया, दोनों का साथ अच्छा मिल गया, सिक्सटी परसेंट आपका जीवन सुख से भर गया। ये मान करके चलिए कि कोई भी दुनिया में संपूर्ण नहीं है। मिल गया वो मिट्टी और जो खो गया वो सोना। देह की सुंदरता थोड़ी देर की है, उसके बाद तो स्वभाव की सुंदरता काम करती है। निर्वाह का मतलब है गुजारा करना, जैसे कैसे जिंदगी काटना, और विवाह का मतलब है अच्छे से जिंदगी को बिताना, एक दूसरे को समझकर एक दूसरे की जिम्मेदारियों का वहन करना।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास पॉडकास्ट जागो विद sudhanshu ji maharaj में। महाराज श्री, बहुत सारे सवाल मन में रहते हैं, बहुत सारे जो दर्शक हैं वो भी लगातार हमसे जुड़ते हैं, अपने सवाल हम तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि सभी के सवालों को आप तक पहुंचाया जा सके, लेकिन समय की थोड़ी सी कमी रहती है तो कुछ लिमिटेड जो सवाल रहते हैं जो सभी से जुड़े हुए होते हैं वो हम आप तक लाइक लेकर आते हैं। महाराज जी, एक सवाल बार-बार बहुत सारे लोगों की तरफ से आ रहा है कि व्यक्ति आज विवाह बंधन में बंधना नहीं चाह रहा है और जो व्यक्ति विवाह बंधन में बंध भी रहा है तो उसका विवाह टूट जाता है। डिवोर्स केसेस भारत में बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। अगर हम पहले भारत की बात की जाए तो डिवोर्स केसेस बहुत कम सुनने को मिलते थे या ना के बराबर थे, लेकिन आज जब हम देखते हैं हम बहुत ज़्यादा वेस्टर्नाइज होने की कोशिश कर रहे हैं या यूँ कहें कि हम बहुत अकेलेपन की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, तो क्या ये भी एक कारण हो सकता है डिवोर्स केसेस का?
ये आज की समस्या है और बहुत बड़ी समस्या है। हमारे शास्त्रों के अनुसार तो जो हमारे चार आश्रम माने जाते हैं उनमें गृहस्थ आश्रम को सबसे बड़ा आश्रम और सबसे बड़ा महत्वपूर्ण आश्रम माना गया है। इस आश्रम में हम लोग बहुत आनंद से जीवन जी सकें, ये हमारे ऋषि मुनियों की कामना रही है। लेकिन प्रश्न ये आता है कि आज के इस युग में या आज के इस दौर में जो हम जी रहे हैं, हमारा युवा गृहस्थ से दूर भाग रहा है और तलाक के केसेज भी बहुत सारे बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जान लें, गृहस्थ आश्रम या पति पत्नी का साथ कितना महत्वपूर्ण है और क्यों महत्वपूर्ण है। माना जाता है कि जीवन का साठ परसेंट सुख सही पति पत्नी का यदि मिलन हो गया, दोनों का साथ अच्छा मिल गया, सिक्सटी परसेंट आपका जीवन सुख से भर गया। और यदि यही संभव नहीं हो पाया तो समझ लीजिए कि आप कुछ भी कर लीजिए, आपके पास कितनी भी चीज़ें क्यों ना हो और कितने भी आप प्रसिद्ध व्यक्ति हों, सफल कहलाते हों, तो भी आप सफल नहीं हैं, क्योंकि आपका गृहस्थ आश्रम पति पत्नी का संबंध ही दुख से भरा हुआ है। घर में ही आप दुख से, रिश्तों से ही आप दुखी और परेशान हैं, तो समझ लीजिए कि जीवन का साठ परसेंट सुख तो आपका चला गया। इसलिए क्या करना चाहिए, सबसे पहले ये मान करके चलिए कि कोई भी दुनिया में संपूर्ण नहीं है, कुछ न कुछ कमी हर किसी में है। जो है जैसा है, अपने प्यारे को उसके गुण दोषों के साथ अगर स्वीकार करना आ गया तो आपका गृहस्थ आश्रम सुख से भर जाएगा। और यदि आप ये समझते हैं कि इससे तो बेहतर वो होता या इससे बेहतर तो वो होती, तो जो नहीं देखा वही अच्छा लगता है, या जो नहीं है वो अच्छा लगता है। कहते हैं ना कि जो मिल गया वो मिट्टी और जो खो गया वो सोना। हम दूसरे तरफ जो है ये सोचने लग जाते हैं, शायद वहाँ ये ऐसा होता तो मैं कितना खुश होता। तो जो है जैसा है जिस तरह का उसे स्वीकार कीजिए और एक दूसरे के साथ तालमेल बैठाइए। दूसरी बात ये ध्यान रख लीजिए कि देह की सुंदरता थोड़ी देर की है, उसके बाद तो स्वभाव की सुंदरता काम करती है। हाँ ठीक है कि आपको अच्छे वस्त्र पहनने चाहिए, आपको अच्छे से रहना चाहिए, आपको अपने घर की भी साज सज्जा रखनी चाहिए, आपके उठने बैठने का आपका स्टाइल, आपकी जीवन शैली सब बहुत अच्छी होनी चाहिए, लेकिन ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना महत्वपूर्ण है व्यक्ति के स्वभाव और गुणों की जो गरिमा है वो बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आपका स्वभाव अच्छा है, आपकी आदतें अच्छी हैं, आपका नेचर अच्छा है, तो आप ज़्यादा अच्छे से रह सकेंगे। एक दूसरे के पूरक बनकर जो लोग रहते हैं उनके जीवन में खुशियाँ ज़्यादा आती हैं। जिनके अंदर तालमेल है, जिनके अंदर एडजस्टमेंट है, जिनके अंदर अंडरस्टैंडिंग है, जो एक दूसरे को बर्दाश्त करना जानते हैं, वो लोग खुश रहेंगे। और एक बात ज़रूर ध्यान रख लीजिए कि सुंदर से सुंदर व्यक्ति को भी आप चुन लें, चाहे पत्नी हो या पति हो, मान लीजिए किसी वजह से, किसी कारण से चेहरे पर, शरीर पर कोई समस्या हो गई, तब तब भी तो आपको रहना ही है ना। तो इसलिए एक दूसरे को छोड़कर दूर भाग करके बात नहीं बनेगी। जो है जैसा है उसको अपनाएं। मतलब राइट पर्सन की बात अगर हम करें तो राइट पर्सन जो भी है, राइट मैन जो भी है, आप अगर उसको कहें तो छत्तीस गुण मिलाएंगे ये मिल जाए तो पत्री में कुछ मिले ना मिले, लेकिन आदमी का जो है एक दूसरे के गुण मिलने चाहिए, एक दूसरे का व्यवहार ठीक होना चाहिए, एक दूसरे को समझ करके चलें। तो ये बात मान करके चलिए कि आप अकेले कितने भी गुणी क्यों ना हो, कितने भी लायक व्यक्ति क्यों ना हो, अकेले हैं तो अकेले ही हैं। तो इसलिए एक बात कही जाती है, दुनिया का काम आपके बिना चल सकता है, आपका काम दुनिया के बिना नहीं चल सकता। अकेले आप कितने भी गुणी रहें, लेकिन जब भी आपके जीवन में परेशानियां होती हैं, दुख होता है, निराशा होती है, आप किसी प्यार के लिए तरसते हैं। कोई अपना आपके पास होना चाहिए, कोई आपको पूछने वाला होना चाहिए, और पति पत्नी से बढ़कर के तो कोई अपना होता नहीं। कुछ लोग हमारे भारत में मानते हैं कि सात जन्मों का रिश्ता है, कुछ लोगों के रिश्ते सात महीनों के लिए होते हैं, कुछ के सात साल के लिए होते हैं, कुछ के जो है सात दिन भी नहीं चलते, और कुछ वो भी हैं जो सात घंटे में ही एक दूसरे से जो है वो अंगूठियाँ फेंक देते हैं उतार करके। तो हमारे यहाँ एक शब्द चलता है विवाह। तो इस शब्द को अगर समझना है तो उससे पहले एक और शब्द समझिए, निर्वाह। निर्वाह का मतलब है गुजारा करना, जैसे कैसे जिंदगी काटना, और विवाह का मतलब है अच्छे से जिंदगी को बिताना, एक दूसरे को समझकर एक दूसरे की जिम्मेदारियों का वहन करना। इसलिए पहले तो हम अपने गृहस्थ आश्रम की विशेषता समझें। भारत के जो सोलह संस्कार हैं उनमें विवाह संस्कार की विशेषताएं और उसकी शिक्षाओं को अगर हम लोग समझ सकें, जहाँ एक बात कही जाती है, समंजंतु विश्व देवा संवापो हृदय अनिनो। घोषणा करते हैं पति पत्नी दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर समाज के सामने कि बैठे हुए लोगों सुनो, आज हम दो हृदय और दो आत्माएं जीवन के आदर्श को प्राप्त करने के लिए, जीवन की मंजिल पाने के लिए एक साथ मिलकर चलने लगे हैं, और हम इसलिए मिले, भगवान ने हमको एक दूसरे के लिए बनाया था, मेड फॉर ईच अदर। लेकिन साथ में एक बात और कहते हैं, आज हम इस तरह से मिल रहे हैं जिस तरह से दो नदियों का पानी मिलकर एक हो जाता है और अपनी पहचान बुला देता है। पानी पानी में मिलकर जैसे एक हो जाता है, मन से, वचन से, हृदय से, भावनाओं से एक हो रहे हैं। अगर हम इन आदर्शों को समझ सकें तो आप ये समझ लीजिए कि कोई भी आदमी बिना प्रेम के नहीं जी सकता। ज़िंदगी में सबसे बड़ी चीज़ है प्रेम। वो जो उसने अपने माँ बाप से पा करके वो पला था, वही प्रेम आदमी रिश्तों में खोजता है, वही पति पत्नी में खोजते हैं। तो अगर आपको निभाना आ जाए तो गृहस्थ आश्रम आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। इसलिए गृहस्थ से भागिए नहीं, विवाह अच्छी चीज़ है, विवाह कीजिए। हाँ, जिनकी शुरुआत ही खटर पटर से शुरू हो गई है और ऐसे ही चल रही है, उस समय में आप अपना कोई दूसरी बात सोच सकते हैं, वो भी अंतिम में जा कर के, जब कोई चारा ना हो। हम लोग इसके लिए एक व्यवस्था बनाने जा रहे हैं। आगे चल कर के हमारा विचार है कि जैसे साउथ कोरिया में एक ऐसी संस्था बनी है जिसमें इस पर काम हो रहा है कि होने वाले पति पत्नी को पहले प्रशिक्षण दिया जाए, एक सर्टिफिकेट कोर्स कराया जाए उनसे कि आप जीवन के उस मोड़ पर जाने वाले हैं जहाँ से आपकी असली ज़िंदगी शुरू होगी, तो उसका प्रशिक्षण होना चाहिए। आप छोटी सी नौकरी के लिए प्रशिक्षण लेते हैं और अन्य चीज़ों के लिए प्रशिक्षण लेते हैं, जीवन में क्या समस्याएं आएंगी, रिश्ते निभाने कैसे हैं, तो उसके लिए हम लोग बहुत अच्छे से काम करना चाहते हैं और हमारे एक्सपर्ट लोग इसके लिए हम लोगों ने ढूंढे हैं। जजेस भी जो है रिटायर्ड जजेस भी ढूंढे, मनोवैज्ञानिक भी ढूंढे हैं, डॉक्टर्स भी ढूंढे, समाजशास्त्री भी हमने ढूंढे और हम जल्दी इस पर काम करेंगे भी सही। और हमारी कोशिश होगी कि होने वाली सास के लिए भी कुछ घंटों का ही सही प्रशिक्षण, सर्टिफिकेट कोर्स नहीं तो प्रशिक्षण के लिए कोई कुछ तो कोर्स होना चाहिए, ननद के लिए भी होना चाहिए। और बल्कि हमारा तो प्रयास ये भी है कि जो होने वाले माता पिता हैं उनके घर में संतान आने वाली है, उनको भी प्रशिक्षण दिया जाए कि आप कैसी संतान कैसे पालें, कैसे बढ़ाएं, क्या-क्या चीज़ें करें। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा आज के युग के लिए एक आवश्यकता है। इस पर हम लोग राष्ट्रीय स्तर पर भी काम करना चाहते हैं और बाद में इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी काम करेंगे।
बिल्कुल महाराज जी, इस ओर तो किसी का ध्यान ही नहीं गया कि हम छोटी सी छोटी नौकरी जब ढूंढते हैं तो हम प्रशिक्षण लेते हैं, फिर उसके बाद हमें ऑफिस में बिठाया जाता है। प्रशिक्षण देने के बाद जब हम जीवन के इतने बड़े पहलू की तरफ बढ़ रहे हैं तो क्या वाकई हमें प्रशिक्षण नहीं लेना चाहिए? ये तो बहुत ही सुंदर बात है कि कहीं ना कहीं प्रशिक्षण से बहुत सारे ऐसे घर हैं जो निसंदेह बच सकेंगे। प्रशिक्षण मिलने के बाद कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी विद्यमान होंगी जो सही दिशा की ओर हमें ले जाने का प्रयास कर पाएंगी। महाराज जी, अभी आपने भीतर अंडरस्टैंडिंग की बात की, तो ये जो भीतर अंडरस्टैंडिंग लाने की प्रक्रिया है उसको कैसे डेवलप किया जाए, अंदर से सामंजस्य कैसे बिठाया जाए दूसरों के साथ?